टी20वर्ल्डकप जीतने के बाद पिछले तीन दिनों से बेरिल तूफान में फंसी भारतीय क्रिकेट टीम आखिरकार बारबाडोस से रवाना हो गई है। टीम को एयरइंडिया की चैंपियंस24 वर्ल्ड कप चार्टर्ड फ्लाइट से वापस लाया जा रहा है। टीम के गुरुवार सुबह सात बजे नई दिल्ली पहुंचने की उम्मीद है। बुधवार को भारतीय कप्तान रोहित शर्मा और शिवम दुबे सहित कई खिलाड़ियों ने ट्रॉफी के साथ अपनी तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट की है, जिसमें खिलाड़ियों को फ्लाइट में चढ़ते हुए देखा जा सकता है। भारतीय टीम के खिलाड़ी सुबह दिल्ली पहुंचने के बाद सुबह 11 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे। हालांकि अब तक इस कार्यक्रम की पुष्टि नहीं हुई है और इस पर BCCI से भी कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। ब्रिजटाउन के ग्रांटली एडम्स इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने मंगलवार को अपना ऑपरेशन फिर से शुरू कर दिया है। इससे पहले टीम को ब्रिजटाउन से शाम छह बजे स्थानीय समयानुसार भारतीय टीम को रवाना होना था। तूफान बेरिल अब कैटेगरी पांच से नीचे आकर कैटेगरी चार का तूफान बन गया है और जमैका की ओर बढ़ रहा है।